दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पीवीसी वोल पैनल इंस्टोलेशन के बारे में तो दोस्तो सबसे बड़ी खास बात यहां पर यह है कि यहां पर पहले पलस्तर नहीं हुआ जो हम पलस्तर करते हैं दिवार पर तो वो नहीं हुआ यह बहुत ही मज़ेडार बात है कि यहां पर जो पीवीसी है वो सिद्धी दिवार पर लगाई जा रही है बिना पलस्तर के तो वो इंस्टोलेशन किस प्रकार होती है मैं आपको पूरा दिखाऊंगा और आप बचा सकते हो अपना बहुत सारा पैसा अगर आप अपना मकान बना रहे हो तो बिना पलस्तर के भी आप पीवीसी पैनल को इंस्टोल करवा सकते हो दोस्तों यहां पर सबसे पहले अगर बात करें पीवीसी वोल पैनल की तो जो पीवीसी वोल पैनल का डिजाइन आप देखिए यह फ्लावर वाला डिजाइन कुछ ही इस परकार से और अगर साथ में मैं आपको दिवार दिखाऊंग तो दिवार की हालत देख लीजी आप इत-घ श Alorsकार बहुत प्र से इंत्रोल कर रहे हैं यहां पर बहुत जर लगाई जाता ही आए होफ शार लम रहे हैं यहां पर ड़े जो फ़िवीसी वोल पैनल का इंत्यार नेAre और यह कोलम है कोर्णर में यहां पर भी हम PVC वोल पैनल को इंस्टोल करेंगे तो दोस्तों अगर आपको भी अपने घर पर PVC वोल पैनल इंस्टोल करवाना है तो आप प्लास्टर का खर्चा बचा सकते हो पूरा-पूरा तो आप सिद्धा PVC वोल पैनल को लगवा सकते हो आप डिजाइन जो मर्जी सेलेक्ट कर लेना आपको मन पसंद डिजाइन PVC वोल पैनल में आपको मिल जाएगा तो दोस्तों ये कुछ इस प्रकार से PVC वोल पैनल इंस्टोल हो रहा है और अगर थोड़ी सी यहां पर हम रेट की बात करें PVC वोल पैनल की तो अगर आपको ड्रेक्ट दिवार पर मतलब बिना पलास्तर के PVC वोल पैनल को इंस्टोल करवाना है तो यहां की जो कोश्ट है वो 80 रुपए पर सकेर फुट के हिसाब से आ जाती है तो दोस्तों यह हमारा जो काम है PVC वरक आपको कैसा लगा यह आप कमेंट करके जरूर बताना PVC से रिलेटिव अगर आपको कोई जानकारी चाहिए तो वो भी आपको हम जरूर देंगे और अगर आपको कोई काम करवाना है त सेब्ट के साथ और जो यह PVC गोल पैनल लगाने का हमारा तरीका है वो आपकी कैसा लगा है वो कमेंट करके आप जरूर बताना